Hello everyone, welcome to Brahmi Academy. स्वागत है आपका mppsc prelims की इस महा सीरीज में, जहां हम टारगेट लेकर चल रहे हैं पचास हजार एमसीक्यूज। हम अलग-अलग यूनिट और अलग-अलग टॉपिक कवर करेंगे इन पचास हजार एमसीक्यूज में। आज का हमारा टॉपिक है मध्य प्रदेश के राज्यपाल। मध्य प्रदेश की राजव्यवस्था के बारे में हम polity, Madhya Pradesh polity section हम कवर करने जा रहे हैं। अभी तक अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं तो आपने देखा होगा मध्य प्रदेश का जो रिवीजन टाइप का मिक्स होता है, हर एक डायमेंशन के क्वेश्चन मैंने कवर कराए हैं। अब हम टारगेट करेंगे unit wise question, unit wise MCQ करेंगे। इनमें से कुछ क्वेश्चन आपको पहले देखने को मिल चुके हैं, इसके अलावा कुछ नए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहला आपका क्वेश्चन है, प्रत्येक राज्य के लिए राज्यपालों का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? In which article of the, uh, in which article the provision of governor for each state is made? पूछा गया है गवर्नर के बारे में, सिंपल सा क्वेश्चन कि किस अनुच्छेद में, किस आर्टिकल में प्रत्येक राज्य के लिए राज्यपालों का प्रावधान किया गया है। तो याद रखिएगा ये है आपका अनुच्छेद 153। ठीक है, अनुच्छेद 153 तिरपन में है। तिरपन में याद रखिएगा, तिरपन, तिरपन को किसी से रिलेट करना चाहें किसी के बर्थडे से तो ठीक है, नहीं तो सीधे आप दो तीन बार करिएगा। तिरपन, एक सौ तिरपन में क्या है आपका राज्यपाल। ठीक है, यहाँ पे है राज्यपाल, इसमें लिखा हुआ है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। ठीक है, तो प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। अच्छा, जब आप राज्यपाल से रिलेटेड कुछ भी चीज पढ़ेंगे तो याद रखिएगा पॉलिटी में उसको आपको रिलेट करना है किससे, राष्ट्रपति से, क्योंकि आपको पता है कि पॉलिटी में आपके सीधे-सीधे अनुच्छेद आते हैं, सीधे-सीधे आर्टिकल पूछा जाता है। तो जैसे ही आप राज्यपाल पढ़ेंगे आपको रिलेट करना है कि राष्ट्रपति के लिए कौन सा आर्टिकल है, मतलब भारत के लिए क्या है, एक राष्ट्रपति होगा, तो राष्ट्रपति के लिए कौन सा आर्टिकल है, तो याद रखिएगा आपका आर्टिकल है 52। जैसे यहाँ पे 53 चल रहा है उससे एक कम चलेगा हमेशा, तो ये हो गया आपका 52। ठीक है, हमेशा फॉलो नहीं होता लेकिन बहुत जगह पे फॉलो होता है, तो आप नोटिस करिएगा 153 है तो यहाँ ऐसा मान लीजिए आपका कि 100 कम हो गया, एक तो 100 कम आइए, फिर उसके बाद एक और कम आइए, तो 101 कम करना है आपको, जैसे हो गया आपका बावन, है ना, नहीं तो 100 को हटा दीजिए, आप फोकस करिए सिर्फ तिरपन पे। तिरपन है तो एक कम हो गया आपका बावन, तो राज्यपाल है आपका अगर तिरपन में तो राष्ट्रपति हो गया बावन में। ठीक है, अनुच्छेद आपके पूछे जाते हैं तो पूरे के पूरे अनुच्छेद अच्छे से याद करिएगा। अगला क्वेश्चन हो गया, राज्यपाल राज्य में किसका प्रतिनिधि होता है? Whose representative is the governor in the state? हम राज्यपाल को अपॉइंट करते हैं हर एक स्टेट में, ठीक है, तो फिर राज्यपाल जो है वो प्रतिनिधि किसका होता है? मुख्यमंत्री, गृहमंत्री, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, किसका होता है? आपका बिल्कुल सोचना सही है, ये होता है राष्ट्रपति का। ठीक है, राष्ट्रपति जी का प्रतिनिधि होता है हर एक राज्यों में, कौन आपका? राज्यपाल। इसलिए अपॉइंट भी कौन करता है? आपके राष्ट्रपति करते हैं। ठीक है, नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति जी ही करते हैं। तो याद रखिएगा प्रतिनिधि होता है राष्ट्रपति का राज्यपाल, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखेंगे, मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे? सिंपल सा क्वेश्चन, लेकिन ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं। तो who is the first governor of Madhya Pradesh? Pattabhi Sitaramayya, Ravishankar Shukla, Harivinayak Pataskar, Kailashnath Katju. तो आपका आंसर है पट्टाभी सीतारमैया। याद करने के लिए आप सिर्फ सीता उठा सकते हैं, ठीक है। हम सीता जी की बात करेंगे तो सीता जी हमारे मध्य प्रदेश में सबसे पहले राज्यपाल बनाई गई थी, ठीक है। तो पट्टाभी सीतारमैया सबसे पहले सीता जी बनाई गई थी पहली राज्यपाल। आगे देखिए, रविशंकर शुक्ला आपको पता है पहले मुख्यमंत्री थे हमारे यहाँ के। राज्यपाल को दी गई मंत्रिपरिषद की सलाह किस अनुच्छेद में वर्णित है? In which article is the advice of the council of ministers given to the governor described? आपको पता है जो आपके गवर्नर हैं वो मंत्रिपरिषद की सलाह पे काम करेंगे और ये बहुत अच्छे तरीके से लिखा गया है संविधान में, ठीक है। तो किस अनुच्छेद में लिखा है? ये है आपका अनुच्छेद एक सौ तिरसठ, ठीक है। एक सौ तिरसठ में लिखा है कि राज्यपाल जो है वो आपके राज्यों के जो मंत्रिपरिषद होंगे उनकी सलाह पे काम करेंगे। Aid and advice of council of ministers of states. याद रखिएगा, मैंने आपको बताया आपको क्या करना है, राष्ट्रपति से रिलेट करना है। आपके जो राष्ट्रपति होते हैं वो भी एड एंड एडवाइस पे काम करते हैं, ठीक है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सेंट्रल लेवल पे। तो ये किस आर्टिकल में लिखा है? तो ये लिखा है आपके अनुच्छेद आर्टिकल 74 में, ठीक है। तो 163, 74 याद रखिएगा। तो ये कंपैरिजन हमेशा दिमाग में रख, करते चलिएगा जिससे सारी चीजें याद रहे। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के किस राज्यपाल का कार्यकाल सबसे कम रहा है? Which of the following governor of Madhya Pradesh has had the shortest tenure? सबसे छोटा कार्यकाल रहा है लालजी टंडन, पट्टाभी सीतारमैया, ये हरि विनायक पाटस्कर, सरला, सरला ग्रेवाल, ठीक है। तो ये बताइए, ये है आपका पट्टाभी सीतारमैया, ठीक है। सीता जी जो थी वो आई थी हमारे यहाँ, सबसे पहले हमने सीता जी को अपना राज्यपाल बनाया, लेकिन सीता जी बहुत कम समय तक काम कर पाई, ठीक है। तो सीता जी का सबसे छोटा कार्यकाल है, सबसे छोटा कार्यकाल कब से कब तक है? तो ये है ग्यारह आपका मतलब नवंबर, यहाँ डेट नहीं याद रखनी है, ये सिर्फ मैं बताने के लिए कर रही हूँ। 56 से ग्यारह फिफ्टी सिक्स से आपका जाता है ये 657 तक, मतलब छठवां महीना 1957, ये ग्यारहवां महीना 1956 से स्टार्ट करते हैं, तो सिर्फ सात ही महीने रह पाते हैं सीता जी रह पाती हैं आपकी। तो सबसे छोटा कार्यकाल किसका हो गया? पट्टाभी सीतारमैया जी का, ठीक है। याद रखिएगा ये मैंने मंथ लिखे हैं। आगे देखते हैं, राज्यपाल की क्षमादान की शक्तियां किस अनुच्छेद में वर्णित हैं? In which article are the pardoning power of the governor describe? हमें बताना है क्षमादान की शक्ति, ठीक है। क्षमादान की शक्ति 160, 161, 162, 163 किसमें है? ये मिलेंगे आपको 161 में, ठीक है। 161 में राज्यपाल की क्षमादान की शक्तियों का वर्णन है, ठीक है। तो आपको रिलेट करना है फिर राष्ट्रपति से कि राष्ट्रपति जी को क्षमादान की जो शक्ति मिली है वो किस अनुच्छेद में है? तो यह है आर्टिकल 72, अच्छा, इससे देखिए सेवेंटी टू जो है ये हो गया आपका सिक्सटी वन, है ना, सिक्सटी वन, सेवेंटी टू, उसके पहले हमने पढ़ा था सिक्सटी थ्री, तो यहाँ पे जा रहा था सेवेंटी फोर। तो आ, मतलब कुछ ना कुछ आप रिलेशन इससे बना सकते हैं याद करने के लिए, नहीं तो अलग-अलग याद करेंगे तो उसमें भी कोई, आपको बस रिवीजन करना है एक दो बार। 61 में है आपका राज्यपाल की पार्डनिंग पावर, क्षमादान की शक्तियां। 72 में जो है वो है आपके राज्यपाल की क्षमादान की शक्तियां, ठीक है। और इसके बारे में डिटेलिंग कि राज्यपाल की ज्यादा बड़ी है क्षमादान की शक्ति या राष्ट्रपति की है, और किन किन मौकों पे राज्यपाल कर सकता है क्षमा और राष्ट्रपति कर सकता है, तो ये सारी चीजें हम मेंस के मतलब आपके वीडियोस में देखेंगे जब आपके मेंस से रिलेटेड वीडियोस आएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल कौन है? Who is the current governor of Madhya Pradesh? Anandibai Patel, आपकी लालजी टंडन, मंगू भाई पटेल, ओपी कोहली। तो आपको करंट वाला तो पता ही होना चाहिए कौन है आपके, मंगू भाई छगन भाई पटेल, ठीक है। अभी करंट में ये आपके राज्यपाल हैं और याद रखिएगा ये है कहाँ के, तो ये गुजरात के हैं। इसके पहले हमारे यहाँ गुजरात का कौन था, तो आनंदीबाई पटेल जी थी, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। आगे देखते हैं, त्रिपुरी अधिवेशन 1939 में गांधी जी किसे अध्यक्ष बनाना चाहते थे? Who would Gandhi ji have wanted to be the president of Tripuri session in 1939? ये क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर का है। 1939 में जब त्रिपुरी अधिवेशन होता है, इकलौता अधिवेशन जो मध्य प्रदेश में होता है, त्रिपुरी जबलपुर, ठीक है। यहाँ पे गांधी जी के जो आपके सदस्य थे, जिन्होंने जिन्हों जिनको गांधी जी ने नॉमिनेट किया था, वो कौन थे? वो थे आपके पट्टाभी सीतारमैया, ठीक है। तो सीता जी को नॉमिनेट किया था, गांधी जी ने बोला कि आप सीता जी को इस बार जिता दो, ठीक है। तो गांधी जी ने सीता जी को बोला था, लेकिन होता क्या है कि त्रिपुरी अधिवेशन में जो आपके सुभाष चंद्र बोस जी हैं, सुभाष चंद्र बोस वो जीत जाते हैं, फिर गांधी जी को बुरा लगता है तो ये इस्तीफा देते हैं। और लास्ट में याद रखिएगा, त्रिपुरी अधिवेशन के लास्ट में बनता कौन है? लास्ट में आपके राजेंद्र प्रसाद जी, राजेंद्र प्रसाद जी को बनाया जाता है अध्यक्ष, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद जी को अध्यक्ष बनाया जाता है। तो ये सारा चीज है। त्रिपुरी अधिवेशन आपके 1939 में हुआ था, कहाँ हुआ था? जबलपुर में हुआ था। बनाना किसको चाहते थे गांधी जी? पट्टाभी सीतारमैया जी को, अपने सीता जी को बनाना चाहते थे, लेकिन जीत कौन जाता है? सुभाष चंद्र बोस। फिर लास्ट में बनता कौन है? तो लास्ट में जाके आपके राजेंद्र प्रसाद जी बनते हैं, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्यपाल का कार्यकाल सर्वाधिक रहा है? Which of the following governor had the longest tenure? हम देख चुके हैं सबसे छोटा किसका रहा है? सीता जी का रहा है। उसके बाद हम देख चुके हैं कि पहले कौन थे? तो सीता जी ही थी, पट्टाभी सीतारमैया। अब करंट में कौन है? तो आपके मंगू भाई पटेल हैं।
अब हमें बताना है कि सर्वाधिक कार्यकाल किसका रहा है। पट्टाभी सीतारमैया का तो छोटा रहा है, हरि हरि विनायक पाटस्कर, आनंदीबेन, ओपी कोहली। याद रखिएगा ये है आपका हरि विनायक पाटस्कर, ठीक है। ये जो आपके विनायक है, विनायक भगवान है, उनका कार्यकाल सबसे ज्यादा रहा है, ठीक है। विनायक जी का कार्यकाल सबसे ज्यादा, तो विनायक जी की जो पूजा करता है उसका कार्यकाल धीरे धीरे क्या होता है, बढ़ जाता है। ये आपके मतलब पट्टाभी जी के बाद 1957 से 1965 तक थे। तो ये देख रहे हैं आप, लगातार ये 1957 से संतावन से लेके पैंसठ तक लगातार कौन था, हरि विनायक पाटस्कर जी आपके विनायक भगवान क्या थे, राज्यपाल थे, ठीक है, मध्य प्रदेश के। तो सबसे बड़ा कार्यकाल हो गया विनायक जी का, सबसे छोटा सीता जी का, उसके अलावा पहली सीता जी हो गई। आगे देखते हैं, करंट में हो गया आपके मंगू भाई छगन भाई पटेल जी। पट्टाभी सीतारमैया द्वारा प्रकाशित साप्ताहिक पत्रिका कौन सी थी? Which is weekly magazine published by Pattabhi Sitaramayya, ठीक है। सीतारमैया जी जो थे हमारे पहले गवर्नर सीता जी, सीता जी जो थी वो अपनी पत्रिका प्रकाशित किया करती थी। तो पत्रिका का नाम क्या था? ये था जन्मभूमि, ठीक है। तो सीता जी अपने जन्मभूमि के बारे में पत्रिका में प्रकाशित किया करती थी। आप जानते हैं कि क्या क्या हुआ उनके साथ, बहुत गलत हुआ, रावण भी ले गया था, ठीक है। तो उन्होंने अपनी जन्मभूमि के बारे में लिखा, ठीक है। तो सीता जी जो थी, सीता मतलब पट्टाभी सीतारमैया, उनकी पत्रिका थी साप्ताहिक, उसका नाम था जन्मभूमि, ठीक है। याद रखिएगा, अपनी जन्मभूमि के बारे में लिखा करते थे। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से गवर्नर सर्वाधिक तीन बार राज्यपाल नियुक्त किए गए हैं? Which of the following governor has been appointed governor for maximum number of three time? तीन बार अपॉइंट अपॉइंट किए गए। अच्छा, अगर हम बात करें टोटल की, टोटल तो सब सर्वाधिक कार्यकाल किसका है? सर्वाधिक कार्यकाल, तो ये आपका ऑप्शन अलग है, इसमें अपने विनायक जी हैं, ठीक है, विनायका, ये अपने विनायक जी हैं, हरि विनायक पाटस्कर जी। अब बात करें कि तीन बार, बहुत मतलब छोटे छोटे टाइम के लिए ही, लेकिन तीन बार अपॉइंट किए गए गवर्नर, तो कौन से थे? ये थे आपके भगवत दयाल शर्मा, ठीक है, शर्मा जी थे, दयाल शर्मा, दयालु शर्मा, शर्माते शर्माते रहते थे, तो हमने उनको तीन बार बना दिया शर्मा शर्मा के, ठीक है। तो दयाल का आप दयालु भी कर सकते हैं, दयालु शर्मा जी जो थे, अभी हम आगे इनके बारे में और फैक्ट देखेंगे, तो दयालु शर्मा जी जो थे, शर्मा शर्मा के तीन बार राज्यपाल बन गए मध्य प्रदेश के, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ये सारी चीजें याद रखिएगा। तीन बार कौन था सर्वाधिक आपके, फिर न्यूनतम कार्यकाल किसका हुआ, पहले कौन थे, महिला पहली, उसके अलावा वर्तमान में कौन है, तो सारी चीजें याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, ये हो गया। हाँ, निम्नलिखित में से राष्ट्रपति द्वारा किसकी सलाह पर राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है? On whose advice is the governor appointed by the president. अब हमें गवर्नर को अपॉइंट करना है, ठीक है, और प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, लेकिन प्रेसिडेंट क्या करते हैं, सलाह लेते हैं। तो आपको पता है किसकी सलाह लेते हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की, ठीक है। तो भारत के मुख्य न्यायाधीश, मुख्यमंत्री, राज्य के मंत्रिपरिषद और प्रधानमंत्री। तो ये आपका ऑप्शन हो गया प्रधानमंत्री, जो आपके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं उनके हेड अध्यक्ष कौन होते हैं? आपके प्रधानमंत्री। तो क्वेश्चन आया, राष्ट्रपति किसकी सलाह पे राज्यपाल को अपॉइंट करेंगे? तो राष्ट्र, आपके प्रधानमंत्री जी की सलाह पे अपॉइंट करेंगे। याद रखिएगा, अब यहाँ पे राज्यपाल की नियुक्ति, जो आपके राज्यपाल की नियुक्ति का प्रावधान है, वो मिलेगा आपको आर्टिकल 155 में, अनुच्छेद 155 में दिया गया है कि राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति करेंगे, ठीक है। तो ये आर्टिकल भी याद करते चलिएगा। आगे देखते हैं, मध्य प्रदेश के कौन से राज्यपाल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जयपुर अधिवेशन 1948-50 के अध्यक्ष थे? Which governor of Madhya Pradesh was the president of Indian National Congress in Jaipur session 1948-50? जो लोग मुझे कंटिन्यूअसली फॉलो कर रहे हैं उन्हें कुछ क्वेश्चन रिपीट भी मिलेंगे, क्योंकि मैं क्वेश्चन आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ बहुत सारे, कुछ आपको एक्स्ट्रा भी मिलेंगे, तो आप जो चीजें नहीं जानते हैं उनको नोट करते चले, ठीक है। ये हो गया आपका, ये सबसे आजादी के बाद 1947 में जब हम आजाद हो गए, उसके बाद जब हुआ राष्ट्रीय कांग्रेस कांग्रेस अधिवेशन जयपुर में, तो उसके अध्यक्ष थे अपने पट्टाभी सीतारमैया जी, ठीक है। तो ये आपके पट्टाभी सीतारमैया जी क्या थे? अध्यक्ष थे। उनको बेचारे को बनाया नहीं गया था त्रिपुरी में, तो गांधी जी गुस्सा हो गए थे, उनको खुद गुस्सा आ गई थी। फिर आजादी के बाद उन्हें मौका मिला, तो फिर 1948-50 में जयपुर अधिवेशन में क्या बनते हैं, वो अध्यक्ष बनते हैं, ठीक है, राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के, ठीक है, याद रखिएगा। फिर सीता जी को मौका मिलता है बहुत बाद में 1948 में जयपुर अधिवेशन में, तो वो वहां की क्या बन जाती हैं, अध्यक्ष बन जाती है। इसके अलावा सीता जी ने अपनी जो पत्रिका निकालती थी उसका नाम था जन्मभूमि, अपनी जन्मभूमि के बारे में लिखती थी। सबसे ज्यादा कार्यकाल आपके विनायक जी का, सबसे छोटा सीता जी का, सारी चीजें याद रखिएगा। आगे देखते हैं, मध्य प्रदेश का कौन सा राज्यपाल जेवीपी समिति का सदस्य था? Which governor of Madhya Pradesh was a member of JVP committee. ये थी कौन सी समिति? ये बनती है 1948 में, ठीक है। और जो आपका राज्य पुनर्गठन था, राज्य पुनर्गठन करना था हमें, उसके लिए हमने सबसे पहले एस के धर कमेटी बनाई, फिर जेवीपी कमेटी बनाई, लास्ट में फजल अली कमेटी बनाई थी। तो मेन मुद्दा आ रहा था उसमें सबसे ज्यादा कि भाषा के आधार पे करना चाहिए या प्रशासन के आधार पे, है ना, लैंग्वेज पे बेस होनी चाहिए या एडमिनिस्ट्रेशन पे। तो ये ये थे आपके जेवीपी में तीन लोग थे, जेवीपी में आपके थे, जे फॉर हो गया आपका जवाहरलाल नेहरू जी, जवाहरलाल नेहरू जी, ठीक है। वी से हो गया आपका वल्लभ भाई पटेल जी, ठीक है, वल्लभ भाई पटेल जी। और आपका जो ये पी है, पी से हो गया आपके पट्टाभी सीतारमैया, सीता जी भी थी इसमें, ठीक है, याद रखिएगा ये आपकी सीता जी भी उसमें थी। तो जेवीपी समिति में कौन मेंबर था हमारे यहाँ का? राज्यपाल पट्टाभी सीतारमैया, तो रमैया जी भी थी, याद रखिएगा। सीता जी भी थी, उसके अलावा नेहरू जी थे और वल्लभ भाई पटेल थे। मेन मुद्दा था राज्यों का पुनर्गठन, ठीक है। फिर लास्ट में आती है आपकी फजल अली समिति, जिसके हिसाब से फिर हम 1956 में अधिनियम पास करते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये सारी जितनी भी चीजें आपको पॉलिटी से संबंधित मिल रही हैं उनका डिटेल्ड वीडियो आएगा जब हम मेंस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। सत्य कथन बताएं, चूज द करेक्ट ऑप्शन. अनुच्छेद 155 राज्यपाल की नियुक्ति का प्रावधान करता है, ये मैंने अभी आपको बता दिया, ठीक है। Article 155 provides provision for the appointment of the governor, ये बिल्कुल सही है, मैंने अभी आपको बताया। अच्छा 155 मैंने आपको बताया 55 को आप कैसे रिलेट करेंगे, पचपच से रिलेट करेंगे, याद है आपको? अगर आप कंटिन्यूअसली मुझे फॉलो कर रहे हैं तो ये आपको ट्रिक जरूर याद होगी कि मैंने 55 को पचपच से बताया, मतलब बहुत पचपच होती है। हमारा क्वेश्चन क्या आया था तब कि मध्य प्रदेश का वित्त निगम कब स्टैब्लिश हुआ है, है ना, इंदौर में है, कब बनाया गया था, 1955 में। ऐसा ही याद रखिएगा कि जो आपका 155 है वो रिलेटेड है किससे, राज्यपाल के नियुक्ति से संबंधित। मतलब जब राज्यपाल की नियुक्ति करनी होती है तो बहुत पचपच हो जाती है, राष्ट्रपति को सलाह देते रहते हैं बिल्कुल प्रधानमंत्री इसको बनाइए उसको बनाइए, तो राज्यपाल की नियुक्ति में बहुत पचपच होती है 155, ठीक है, ये याद रखिएगा। सेकंड है आपका राज्यपाल अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं, the governor submits his resignation, resignation to, to the president, ये भी आपका सही है। नियुक्ति कर रहे हैं राष्ट्रपति तो त्यागपत्र किसको देंगे, राष्ट्रपति को देंगे, ठीक है। फिर राज्यपाल पद की पदावधि 5 साल की होती है, the term of office of the governor is 5 year. अब इसमें से बताइए कि आपका कौन सा कथन यहाँ पे होना चाहिए, असत्य, ठीक है, असत्य है, इनकरेक्ट ऑप्शन बताना है आपको, इनकरेक्ट है, असत्य कौन सा है। तो यहाँ पे आप अच्छे से देखिए, ये तो मैंने बता दिया, पहला तो बिल्कुल सही है। फिर दूसरा राष्ट्रपति को आ, मतलब राज्यपाल को त्यागपत्र किसको देंगे, राष्ट्रपति को, ये भी बिल्कुल सही है। तो आपका बचता है तीसरा, तीसरा जो है आपका असत्य है, ठीक है। सीधे सीधे हमने बता रखा है संविधान में कि जो आपके राज्यपाल हैं वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पे काम करेंगे, ठीक है। आपको जैसे एक, एक वर्ड मिलेगा प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट, ठीक है, प्रसाद पर्यंत, जिसमें रहता है आपका प्लेजर, प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट। तो याद रखिएगा जो आपके गवर्नर की पोस्ट है वो मतलब उसकी पदावधि फिक्स नहीं है, ठीक है। किस पे डिपेंड करता है, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पे। राष्ट्रपति जब चाहे हटा सकते हैं और जब चाहे फिर नया अपॉइंट कर सकते हैं, ठीक है। तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत मतलब प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट पे डिपेंड करती है आपके राज्यपाल की पदावधि। वैसे देखा जाए तो वो 5 साल के लिए होते हैं, लेकिन राष्ट्रपति उन्हें कभी भी हटा सकते हैं, क्योंकि उनके क्या प्लेजर पे डिपेंड कर रहा है, खुशी पे डिपेंड कर रहा है। खुश है राष्ट्रपति तो है, नहीं होंगे तो हटा दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। और ये भी याद रखिएगा कि आपका एक सौ पचानवे, पचपन में क्या है, नियुक्ति का प्रावधान, उसके अलावा ये पदावधि का प्रावधान है आर्टिकल 156 में, 156 में, उसके जस्ट बाद वाले में। 155 में हम बताते हैं कि नियुक्ति कौन करेगा, 156 में हम बताते हैं कि वो रहेंगे कितने टाइम तक, ठीक है। तो हमने बताया वो रहेंगे राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक, प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट, ठीक है। तो ये आपका आंसर गलत हो गया, इसलिए हो गया आपका केवल तीन असत्य है। और राज्यपाल क्या करेंगे, राष्ट्रपति को त्याग पत्र अपना देंगे, ठीक है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से राज्यपाल ने, किस राज्यपाल ने भारतीय रबड़ उत्पादन संघ की स्थापना की थी? Which of the following governor established the Indian rubber producers association? ये आपका है भारतीय रबर उत्पादक संघ, ठीक है। के सी रेड्डी, के एम पुनाचा, के एम चांडी और आपके सरला अग्रवाल। याद रखिएगा ये आपके हैं के एम चांडी, ठीक है। जो आपकी चांडी जी हैं, चांडी का आप वैसे चंडी माता भी कर सकते हैं। जो के एम चांडी जी हैं ये कहाँ के हैं, ये केरल के हैं। और याद रखिएगा इन्होंने जो आपका रबर उत्पादक संघ है उसकी स्थापना की थी और इसके लिए काफी काम किया था। तो याद रखिएगा इनका नाम मिलेगा एक तो रबर के लिए कि रबर उत्पादक संघ बनाया और इस पे काम किया, एक मिलेगा आपको इलायची के लिए, ठीक है। इलायची के जैसे मान लीजिए अनुसंधान, उसके प्लांटेशन अनुसंधान, प्लांटेशन रिसर्च अनुसंधान, प्लांटेशन अनुसंधान, इलायची का जो आ, मतलब उद्योग है उसको अच्छा करने के लिए क्या किया था, के एम चांडी जी ने प्रयास किए थे। तो के एम चांडी जी का नाम आपको मिलेगा रबर के लिए और मिलेगा इलायची के लिए। ये दोनों आपको केरल में मिलेंगे, तो केरल में, केरल के हो गए आपके के एम चांडी जी, ठीक है। तो याद रखिएगा जो चंडी माता है वो रबर, बच्चों को रबर बहुत ज्यादा चाहिए होता है तो रबर, और उसके अलावा इलायची सबको पसंद होता है तो इलायची, इन दोनों के लिए काम किया था चांडी जी ने, ठीक है। ऐसे ही आप याद कर सकते हैं। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के किस राज्यपाल का जन्म लाहौर में हुआ था? In which of the following governor of Madhya Pradesh was born in Lahore? याद रखिएगा ये ऐसे राज्यपाल हैं जो भारत के बाहर पैदा हुए थे। महमूद अली खान, के एम चांडी, मोहम्मद शफी कुरैशी, डॉक्टर भाई महावीर। याद रखिएगा ये हैं आपके डॉक्टर भाई महावीर। जो आपके महा रिलेट करने के लिए बता रही हूँ ये मैं, जो आपके भाई महावीर मतलब जो आपके महावीर जैन है वो क्या करते हैं, टहलते टहलते कहाँ चले जाते हैं, लाहौर चले जाते हैं, ठीक है। तो आपके जो महावीर भगवान है, महावीर जैन भगवान, वो टहलते टहलते लाहौर पहुँच जाते हैं। तो भाई महावीर लाहौर के हैं। आपके चांडी जी, चंडी जी जो हैं वो रबड़ और इलायची के मतलब उत्पादन पे काफी जोर डाल रहे हैं, ठीक है। उन्होंने संघ भी बनाया है। उसके अलावा सबसे ज्यादा कार्यकाल किसका हो गया आपका, विनायक जी का। सबसे छोटा सीता जी का। सीता जी त्रिपुरी अधिवेशन में बन नहीं पाई थी। फिर उसके अलावा कब बनती हैं, जयपुर अधिवेशन में जाके बनती हैं। उसके अलावा पीवी आपकी जेवीपी कमेटी जो है, है ना, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड, उसमें आपके पट्टाभी सीतारमैया जी रहते हैं। जितनी भी चीजें हम कर चुके हैं आप उनको जरूर रिलेट करते चलिएगा।
आगे देखते हैं, मध्य प्रदेश के कौन से राज्यपाल हरियाणा के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं? Which governor of Madhya Pradesh has also been the chief minister of Haryana? Sarla Agarwal, Guru Prasanna Singh, Bhagwat Dayal Sharma, Ram Naresh Yadav. याद रखिएगा, ये हैं आपके भगवत दयाल शर्मा। अभी मैंने एक और फैक्ट बताया था भगवत दयाल शर्मा जी से, क्या शर्माते शर्माते तीन बार राज्यपाल बन गए मध्य प्रदेश के, ठीक है। तो शर्मा जी जो हैं वो हरियाणा के मुख्यमंत्री भी थे, ठीक है, हरियाणा के सीएम भी थे। तो हरियाणा वाले आप या तो बहुत शर्माते हैं या तो बहुत दयालु हैं, दयालु से भी कर सकते हैं, दयालु शर्मा। तो दयालु शर्मा जो है, दयाल शर्मा, दयालु शर्मा, ये क्या है, हरियाणा के सीएम थे, फिर बनते हैं हमारे यहाँ के राज्यपाल, और मध्य प्रदेश में घूम फिर के शर्मा शर्मा के तीन बार राज्यपाल बन जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्यपाल ने महाराष्ट्र मैसूर और मद्रास आंध्र प्रदेश सीमा विवाद की मध्यस्थता की थी? Which of the following governor mediated the Maharashtra Mysore and Madras Andhra border dispute? ठीक है, तो यहाँ पे हम बॉर्डर डिस्प्यूट की बात कर रहे हैं, तो किस राज्यपाल ने क्या की थी मध्यस्थता, मीडिएशन किया था? केसी रेड्डी, हरि विनायक पाटस्कर, निरंजन नाथ वांचू, सत्यनारायण सिंह। याद रखिएगा ये थे आपके हरि विनायक पाटस्कर, आपके जो विनायका हैं, विनायक भगवान हैं, उन्होंने क्या की थी, मध्यस्थता की थी, ठीक है। और सीधी बात है, वो अगर मध्यस्थता करेंगे तो काम तो बहुत अच्छे से ही हो जाएगा। तो मध्यस्थता की थी महाराष्ट्र और मैसूर के बीच बाउंड्री का जो प्रॉब्लम था, उसके अलावा मद्रास और आंध्र की, ठीक है, Andhra dispute border, border dispute जो था, तो याद रखिएगा Hari Vinayak Pataskar border dispute solve किया था। उसके अलावा इनका कार्यकाल सबसे बड़ा था, ठीक है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने मध्य प्रदेश के कार्यवाहक राज्यपाल के रूप में कार्य नहीं किया है? Who among the following has not served as the acting governor of Madhya Pradesh? याद रखिएगा ये क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है कि एक्टिंग गवर्नर इनमें से कौन नहीं था, ठीक है। आपके पांच हैं, पांचों याद रखेंगे। पीवी दीक्षित हैं, गुरु प्रसन्न सिंह हैं, ओपी कोहली हैं, उसके अलावा आपके रामेश्वर ठाकुर, ठाकुर ये झारखंड के हैं, ये नहीं है, ये आपके कार्यवाहक राज्यपाल नहीं है, ये तीनों हैं, ठीक है। इसके अलावा एक आपको नाम मिलेगा एन डी ओझा, जो अपने ओझा सर है, है ना, ओझा सर को तो जानते ही होंगे आप। तो जो ओझा सर हैं वो भी राज्यपाल रह चुके हैं, कार्यवाहक राज्यपाल। उसके अलावा आपके हैं एक कृष्ण मोहन सेठ और एक है सेठ जी। हमने कार्यवाहक राज्यपाल एक सेठ जी को भी बनाया था, एक ओझा सर को बनाया था, एक दीक्षित को बनाया था, एक गुरु प्रसन्न सिंह जो बहुत प्रसन्न रहते हैं हमारे गुरु, उनको भी बनाया था, उसके अलावा ओपी कोहली जी को भी बनाया था। तो ये सारे हो गए आपके कार्यवाहक राज्यपाल, ठीक है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्यपाल का जन्म सतना में हुआ था? Which of the following governor was born in Satna? Satna में कौन पैदा हुआ था? हरिविनायक पाटस्कर, निरंजन नाथ वांचू, सत्यनारायण सिंह, भगवत दयाल शर्मा। याद रखिएगा, ये तो हम हरियाणा से रिलेट कर चुके हैं। तो ये आपके हैं निरंजन नाथ वांचू। ये ऐसे वांचू नाम से तो लगेगा ही नहीं कि सतना में हुए होंगे पैदा, लेकिन याद रखिएगा आप करेंगे निरंजन नाथ से, जो अपने निरंजन है, निरंजन पैदा हुए हैं कहाँ पे? सतना में, ठीक है। निरंजन नाथ वांचू, इनके बारे में याद रखिएगा कि इन्होंने आईसीएस, इंडियन civil services जो थी, ठीक है, अंग्रेजों के टाइम पे, तब वो क्या किया था, पास किया था। तो अंग्रेजों के टाइम पे ये सिविल सर्वेंट बने थे, ठीक है। फिर उसके बाद क्या बनते हैं, ये गवर्नर बनते हैं मध्य प्रदेश के, ठीक है, काफी बाद में। तो याद रखिएगा ये है अपने आईसीएस निरंजन नाथ वांचू, सतना में इनका हुआ था जन्म, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, मध्य प्रदेश का कौन सा राज्यपाल संविधान सभा का सदस्य नहीं था? Which governor of Madhya Pradesh was not a member of constituent assembly? याद रखिएगा पट्टाभी सीतारामैया, हरिविनायक पाटस्कर, केसी रेड्डी, पीवी दीक्षित। जो शुरू के आपको तीन चार मिलेंगे वो शामिल थे आपके किसमें, संविधान सभा में, ठीक है। तो इसमें आपको ये नाम मिलेगा पीवी दीक्षित। आपको पता है ये पहले मध्य प्रदेश के पहले कार्यवाहक राज्यपाल थे, ठीक है। कार्यवाहक राज्यपाल मतलब हमने आपके हाई कोर्ट के चीफ जज को बनाया था राज्यपाल, ठीक है, कार्यवाहक राज्यपाल। तो ये हाई कोर्ट से संबंधित है, तो सीधी बात है ये संविधान सभा के सदस्य नहीं रहे होंगे, ठीक है। तो आप ऐसे करके अगर आपको एग्जैक्टली नहीं याद है तो ऑप्शन से जाइए आप, ठीक है। एलिमिनेशन मेथड से ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये हो जाएगा, ठीक है। तो एलिमिनेशन मेथड भी आप फॉलो कर सकते हैं। आगे देखते हैं, कांग्रेस का इतिहास पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? Who has written the book history of Congress, ठीक है। ये याद रखिएगा, ये वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू दो वॉल्यूम में है। लिखी किसने है? ये लिखी है पट्टाभी सीतारमैया जी ने। एक तो पट्टाभी क्या करते थे, सीता जी क्या करती थी, जन्मभूमि के बारे में पत्रिका में निकालती थी। उन्होंने बहुत सारी बुक भी लिखी है। अब जब रावण ने बंदी बना रखा था तो बहुत ही टाइम था उनके पास, तो उन्होंने बहुत सारी बुक भी लिख डाली, ठीक है। तो ये सब रिलेट करने के लिए मैं बता रही हूँ। तो सीता जी की आपकी एक तो बुक है कि इन्होंने कांग्रेस के बारे में लिखा कि कांग्रेस का इतिहास क्या है, ठीक है। तो हिस्ट्री ऑफ कांग्रेस, कांग्रेस का एक तो बताया कि इतिहास क्या है कांग्रेस, ठीक है, कांग्रेस का इतिहास। और इनकी एक और फेमस बुक है, वो है गांधी, गांधी एंड गांधीज्म, ठीक है, गांधी और गांधीवाद।
ये भी इनकी जो है वो फ़ेमस बुक है, ठीक है, गांधी और गांधीवाद, ये भी आपके वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू में, दो वॉल्यूम में आई है। बहुत बड़ी बड़ी इन्होंने बुक लिख दी है, ठीक है। तो सीता जी बैठी हुई थी, बहुत लंबी लंबी उन्होंने बुक लिख दी। एक तो बताया कांग्रेस के इतिहास के बारे में, दूसरा बताया गांधी जी के बारे में, ठीक है। तो ये हो गई आपके पट्टाभी सीतारमैया जी की बुक्स। आगे देखते हैं, मध्य प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल कौन है? Who is the first women governor of Madhya Pradesh? ये भी आपका इजी सा क्वेश्चन, लेकिन पूछा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका सरोजिनी सक्सेना, निर्मला बूच, जमुना देवी, सरला ग्रेवाल। तो ये हैं आपकी सरला जी, ठीक है, याद रखिएगा सरला जी सिलेक्ट हुई थी किसमें, राज्यपाल बनने के लिए। उसके अलावा ये सरला जी क्या है, ये भारत की, भारत की सेकंड आईएएस महिला है, ठीक है, भारत की सेकंड आईएएस महिला है। पहली कौन सी है? फर्स्ट है आपकी अन्ना जॉर्ज, ठीक है, फर्स्ट आईएएस महिला अन्ना जॉर्ज। ये जो आपकी सरला ग्रेवाल जी हैं, ये सेकंड आईएएस महिला है पूरे भारत की, ठीक है, याद रखिएगा। और फिर ये बनती हैं, मतलब ये आपके प्रधानमंत्री की सचिव भी बनती हैं, बहुत सारे अच्छे अच्छे काम करती हैं। लास्ट में जाके ये मध्य प्रदेश की राज्यपाल भी बनती है, तो इन्हें मध्य प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल होने का आ, मतलब गौरव भी प्राप्त होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। हमने जितने आर्टिकल पढ़े हैं राज्यपाल से संबंधित, नियुक्ति कहाँ पे है, पद के बारे में कहाँ पे दिया गया है, नियुक्ति कौन करेगा, फिर पद से कौन हटाएगा, किसको वो पद त्याग दे सकते, त्याग पत्र दे सकते हैं, ये सारी चीजें है ना, वो किसके प्रतिनिधि होते हैं, ये सारी चीजें हमने देखी हैं। उसके अलावा जो आपके मेन मेन क्वेश्चन देखे हैं ना, रबर उत्पादक संघ का कौन था अध्यक्ष, उसके अलावा सारी चीजें, तो वो सब आप रिवीजन कर लीजिएगा एक बार, सारी चीजें याद करके रखिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, इनमें से ही आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं मेन पेपर में, ठीक है। आपको पीडीएफ के लिए six two six one seven five nine two zero nine यहाँ पे आपको सारी पीडीएफ मिल जाएंगी। ये व्हाट्सएप नंबर है, यहाँ पे आप हाई और अपना नाम लिखकर सेंड करिएगा, यहाँ पे आपको पीडीएफ अवेलेबल हो जाएंगी। मैं किसी कारणवश अगर पीडीएफ एक दो दिन में अपलोड नहीं कर पाती तो एक दो दिन बाद कर दूंगी, लेकिन वहां पे आपको सारी पीडीएफ जरूर मिल जाएंगी, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक पढ़ते रहिए। All the best.